हेलो फ्रेंड, नमस्कार। तो चलिए आज फिर आगे एक नए वीडियो के साथ। तो फ्रेंड, हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं फ्रेंड कि फेसबुक को अपना प्रोफेशनल डैशबोर्ड में कैसे ओपन करें या कैसे बदल दें, कन्वर्ट कैसे करें। तो चलिए हम बिना कुछ देर किए चलते हैं वीडियो की ओर। तो इसके लिए फ्रेंड सबसे पहले हम अपना फेसबुक को ओपन कर लेंगे। ये रहा मेरा फेसबुक और इसको हम ओपन कर लेते हैं। ओपन करते ही आपको कुछ इस तरह से इंटरफेस देखने को मिलेगा। उसके बाद आप अपना लोगो पे क्लिक करें। ये रहा मेरा लोगो, हम इस पर क्लिक कर दिए। क्लिक करते ही आपको कुछ इस तरह से इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आपको को प्रोफेशनल डैशबोर्ड में बदलने के लिए आपको यहाँ थ्री डॉट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए आपको अगर आपका प्रोफेशनल डैशबोर्ड में नहीं है तो यहाँ पर लिखेगा टर्न ऑन प्रोफेशनल मोड, जो सबसे लास्ट में है, ठीक है। ऊपर से सबसे लास्ट में चले आइए। यहाँ पर देखिए अभी मेरा लिख रहा है टर्न ऑफ प्रोफेशनल मोड, क्योंकि मेरा प्रोफेशनल मोड में ऑलरेडी किया हुआ है। तो अगर आपका नहीं किया रहेगा तो यहाँ पर टर्न ऑन लिखेगा, मेरा टर्न ऑफ लिखे लिख रहा है। तो देखिए इस तरह से मेरा देखिए यहाँ पे सी डैशबोर्ड तभी दिखाएगा आपको जब आपका प्रोफेशनल मोड में किया रहेगा। तो उम्मीद करते हैं फ्रेंड आपको ये जानकारी अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो लाइक करके सब्सक्राइब करना ना भूलें।